अमेरिकी एजेंसी नासा ने ब्रहमांड की पहली रंगीन अद्भूत तस्वीर जारी की है, जिसे दुनिया के सबसे बड़े और सबसे ताकतवर स्पेस टेलिस्कोप जेम्स वेब टेलिस्कोप से लिया गया है. ये अब तक की देखी गई ब्रहमांड की सबसे हाई रेजूलेशन वाली पहली रंगीत तस्वीर है. तस्वीर को नासा यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कैनेडियन स्पेस एजेंसी ने जारी किया है. तस्वीर में अंत्रिक्ष को काफी डिटेल में क्लिक किया गया है. और चोटे से चोटे कंड को भी देखा जा सकता है। अंतरिक्ष में आज एक नया अध्याय जुड़ गया है। आगे भी अनुसाधन करती रहेगी। बता दे कि जैम्स वेब टेलिस्कोप से ली गई तस्वीर को पिछले 6 महिने से प्रोसेस किया जा रहा था। नासा ने जैम्स वेब के पहले 5 ब्रहमांधिये लक्षयों का खुलासा किया। इनमें कैरिना नैबूला, डबलू ए एस्पी 96B, दक्षिनी रिंग नैबूला, स्टिफन, क्विन्टेट और स्मस 0723 शामिल है। नासा ने तस्वीर को लेकर कहा, इस पहली तस्वीर की रिलीज से वेब के विज्ञान संचालन की आधिकारिक शिर्वात है, जो मिशन के प्रमुख विज्ञान विश्यों का पता लगाना जारी रखेगी। नासा ने कहा कि एक एकर के जारी की गई दुनिया के सबसे बड़े और सबसे शक्तिशाली अंत्रिक्ष दुर्बीन से पहली तस्वीर वेब को अपनी पूरी शक्ति से प्रदर्शित करेंगी, जो इन्फरा रेड ब्रहमान को प्रकट करने के अपने मिशन को शुरू करने क लिए तयार है, आपको बता दे कि 10 अरब डॉलर की लागत से तयार स्पेस टेलिस्कोप को पिछले साल दिसंबर में लॉंच किया गया था और वर्तमान में धरती से 15 लाग किलो मीटर दूर सूर्य की परिक्रमा कर रहा है, ये टेलिस्कोप अपने विशाल प्रामरी मिरर औ और उपकरणों की मदद से स्पेस में किसी भी बाकी टेलिस्कोप की तुलना में ज्यादा दूरी तक देख सकता है, टेलिस्कोप में लगे उपकरण इसे धूल और गैस के पार भी देखने में मदद करते हैं, फिलहाल इस खबर में देश और दुनिया की तमाम खबरों के रियाब बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ